हेलो दोस्तों, नमस्कार। एस एम किसी चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। सो आज के दिन का आखिरी वीडियो है एंड अभी क्या क्या लेटेस्ट खबरें देखने को यहाँ पे मिल रही है, तो चलिए उसी को हम लोग कवर यहाँ पे कर लेते हैं। सो शुरुआत तो एक बार अमेरिकन बाजार के साथ ही करेंगे। फिलहाल तो 250 पॉइंट की गिरावट नज़र यहाँ पे आ रही है। रिफ्रेश करते रहेंगे बार बार क्योंकि सिचुएशन बदलती रहती है। सेम वैसा ही कुछ चल रहा है, 250 पॉइंट के आसपास की गिरावट देखने को मिल रही है। लगातार गिरावट नीचे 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 नीचे। इसके पीछे का रीज़न मतलब हम बोल सकते हैं कि अभी पिछला वीडियो आप लोगों ने देखा होगा, पिछले का पिछला वाला, ठीक है, तो इसी से रिलेटेड पॉइंट्स हम लोग को कवर होते हुए देखने को मिल रहे हैं। नैस्डैक की बात करें तो एक परसेंट से ज़्यादा गिरते हुए देखने को मिल रहा है। सो नैस्डैक अगर गिर जाता है तो यहाँ पे थोड़ी दिक्कत हो जाती है क्योंकि नैस्डैक ही एक ऐसा इंजन है जो कि थोड़ा सा ज़बरदस्त तरीके से बूस्ट होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो जब भी यहाँ पे एक कमज़ोरी देखने को मिल जाती है तो थोड़ा सा माहौल ख़राब यहाँ पे हो जाता है। वैसे तो नैस्डैक का जो दूसरा जो अच्छा खासा परफॉर्मेंस देने वाला जो लीडर है एनवीडिया की अगर हम लोग बात करें तो उनका तो परफॉर्मेंस अभी तक अच्छा खासा देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो एनवीडिया के नंबर भी देखने को मिले थे, इसके चलते जो तेज़ी है वो अभी भी बरकरार रहते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे हमारे एडीआर एज यूजुअल देखेंगे तो Infosys half percent down, ICICI bank लगभग seven point seven four percent down, H D F C bank में भी ऑलमोस्ट एक परसेंट के आसपास की गिरावट है। विप्रो की बात करें तो ढाई परसेंट से ज़्यादा विप्रो में गिरावट देखने को मिल रही है, ठीक है। एंड डॉक्टर रेड्डीज़ की बात करें तो सिमिलर वे ढाई परसेंट के आसपास गिरावट देखने को मिल रही है। सो हम यहाँ पे कह सकते हैं कि फिलहाल का जो परफॉर्मेंस चल रहा है अमेरिकन बाजार में वो कोई एनर्जेटिक परफॉर्मेंस तो फिलहाल तो देखने को यहाँ पे नहीं मिल रहा है। तो कल हमारे बाजार का परफॉर्मेंस कैसे रहेगा ये एक देखने वाली बात यहाँ पे बनती है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे F I S D S activities, yes आज के दिन अगर आप देखोगे तो बहुत बड़े बड़े आप लोगों को एफ I S की ओर से बाइंग सेलिंग देखने को यहाँ पे मिली है। जब बड़े बड़े हम लोग को ये ब्लॉक डील बल्क डील होते हुए देखने को मिल जाते हैं तो ये सभी चीज़ें इसी में यहाँ पे कंसिडर की जाती है। तो इसलिए इतना बड़ा हम लोग को परफॉर्मेंस देखने का फिलहाल तो यहाँ पे मिल रहा है। सो अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो जो डील्स यहाँ पे हुई है इसके चलते यहाँ पे ये बाइंग नज़र यहाँ पे आ रही है। बट अगर हम लोग बाकी परफॉर्मेंस की बात करें तो अभी भी एफ I S की ओर से हम लोग को नेट बिकवाली ही ज़्यादा देखने को यहाँ पे मिलती है, तो वो एक पॉइंट देखने वाला बन जाता है। नेक्स्ट बात करेंगे Suzlon Energy penny स्टॉक है, ठीक है। तो आपको पता ही है बड़े प्लेयर ने यहाँ पे बहुत बड़ा माल यहाँ पे लगाया है, तो कुछ ना कुछ तो बड़ी खबरें यहाँ पे आएंगी आएगी, ये एक इसका अनुमान आप यहाँ पे लगा सकते हो। और ऐसे कुछ अपडेट्स हम लोग को आज के दिन भी देखने को यहाँ पे मिले थे, जैसे कि Suzlon Energy को 31.5 मेगावाट विंड एनर्जी प्रोजेक्ट हम लोग को मिलते हुए देखने को यहाँ पे मिला है। सो ऐसे अगर चीज़ें अगर बार बार कंसिस्टेंसी के हिसाब से चलती रहेगी तो Suzlon Energy में भी हम लोग को एनर्जी आते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकती है। कोई रिकमेंडेशन नहीं मेरे साइड से, जैसे कि मैंने हमेशा आप लोगों को कहा है कि पेनी स्टॉक्स में अगर आप जाते हो तो छोटा क्वांटिटी रखोगे तो सेफर पोजीशन रहेगी, बड़ा क्वांटिटी रखोगे तो डेफिनेटली आपका बार बार बीपी शूट होते हुए देखे लोग आप लोगों को यहाँ पे मिल सकता है, ठीक है। पैसा बन जाता है तो अच्छा लगता है, बट अगर कुछ थोड़ा भी उन्नीस बीस हुआ तो फिर समझ लेना कि वो पैसा वापस नहीं मिलेगा करके। तो ये चीज़ें हम पहले कर चुके हैं, इसलिए मैं आप लोगों को बता रहा हूँ यहाँ पे जब ऊपर जाते तो अच्छा ऐसा लगता है, फोमो हो जाता है, अरे यार कर लिया तो, तो अच्छा होता करके, ठीक है। बट अगर कुछ हुआ जैसे कि बीसीजी के केस में आप देख ही रहे हो तो फिर बहुत ज़्यादा दिक्कत यहाँ पे हो सकती है। जाना नहीं जाना है वो कंप्लीटली आपकी चॉइस यहाँ पे रहनी चाहिए। एक ही एडवांटेज वाली बात है, किसी ने ढाई सौ करोड़ यहाँ पे लगाए हैं तो माइट भी कोई अच्छी खबर आएगी आएगी, उनके पास कोई ना इंटरनल इन्फॉर्मेशन रहेगी, उसके बिना थोड़ी ना इतना कोई पैसा लगाता है ऐसे स्टॉक में। नेक्स्ट बात करेंगे Paytm. Paytm का हमेशा का प्रॉब्लम कौन सा, कि कोई ना कोई स्टेक यहाँ पे बेचता रहता है, ये खबरें आती रहती है। सो एंड फिन की अगर हम लोग बात करें तो वापस खबरें सामने आ रही कि साढ़े तीन परसेंट के आसपास वो स्टेक Paytm में यहाँ पे बेचना चाहते हैं via block deal. So definitely कल के दिन की यहाँ पे बात हो रही है, तो ब्लॉक डील होना कोई पाप नहीं होता है, सिर्फ फ्लोर प्राइस क्या रहेगा ये इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। तो अकॉर्डिंग टू द रिपोर्ट ये बताया जा रहा है कि 880 के भाव पे ये डील होते हुए देखने को मिलेगी। फिलहाल कितने पे चल रहा है, 907, 880, मतलब अगर मैं मोटा मोटी अगर बात करूँ तो आप बोल सकते हो बीस तीस रुपये के आसपास डिस्काउंट हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो चेक कर लेंगे कल के दिन ये खबर क्या सच होती है कि नहीं, अगर अगर होती है तो फ्लोर प्राइस क्या रहता है, तो उसी के आसपास यूजुअली कभी-कभी स्टॉक यहाँ पे एडजस्ट भी होते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं। देखा गया तो इतना भी कोई ऐसा एकदम बहुत बड़ा ऐसा कोई डिस्काउंट नहीं है, ठीक ठाक डिस्काउंट हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। देन अगर हम लोग बात करेंगे कैंपस, यस कैंपस की बात करें तो लगातार गिरावट देखने को यहाँ पे मिल रही है। शुरुआत की बात करें तो कैंपस बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस देखने को यहाँ पे मिल रहा था। अच्छा परफॉर्मेंस मतलब शॉर्ट टर्म में तो हर कोई स्टॉक यहाँ पे भागता है, तेज़ी देखकर बहुत सारे लोग रिकमेंड भी करते हैं। देन उसके बाद नीचे आता है तो हर कोई एग्जिट की भी बात यहाँ पे करना स्टार्ट कर देता है। सो कैंपस की बात करें तो सेम फुटवेयर इंडस्ट्री से ही जुड़ा हुआ है, आप सभी लोगों को पता है। तो इसी के चलते हम लोग को इनमें परफॉर्मेंस सेम देखने को मिल रहा है। रिलैक्सो की भी बात करें तो सेम चार्ट पैटर्न है, सिर्फ रिलैक्सो में कैसा है कि पुराना चार्ट पैटर्न अवेलेबल है तो वहाँ पे दो सौ ढाई सौ परसेंट के रिटर्न्स नजर आते हैं, फिर गिरावट नजर आ जाती है, तो नेट गिरावट हंड्रेड परसेंट के आसपास नेट रिटर्न देखने को मिल जाते हैं। सो बाटा की भी बात करें, कैंपस की बात करें, सब में हम लोग को सेम परफॉर्मेंस देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो क्या कैंपस खराब कंपनी नहीं, खराब तो बिल्कुल भी यहाँ पे नहीं है, इंटरेस्टिंग कंपनी है। बट हाँ, ऐसा नहीं होता है कि प्रॉब्लम क्या हो जाता है कि स्टॉक भागता है ना तो आप रैंडमली खरीदोगे ना तो नीचे आएगा, तो फिर आपको फिर पैनिक ही हो जाएगा कि निकलना है निकलना है करके, क्योंकि आपने बाइंग जो की थी रैंडमली की थी। बिजनेस देखकर बाइंग सेलिंग करनी होती है दोस्तों, मैं बहुत बार आप लोगों को बता चुका हूँ। अगर आपका नज़रिया बिजनेस के प्रति आ गया ना तो फिर आपको ये टेम्पररी बेसिस के हिसाब से प्लस माइनस जो होता है ना उससे आपको ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि आपका विजन फिर लॉन्ग टर्म का होता है, उसको देखकर आप यहाँ पे उस कंपनी में बने रहते हो। हाँ, बट अगर आपने रैंडमली बाइंग की होगी तो फिर आपके लिए फिर 296 का 294 भी हो गया तो भी फिर आपको फिर तकलीफ तो होनी ही होनी है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे बालाजी अमाइंस, यस इसके नंबर्स पोस्टपोन यहाँ पे हुए थे, ठीक है, थोड़ा इश्यूज यहाँ पे हुए थे। इश्यूज मतलब कोई कॉर्पोरेट गवर्नेंस से रिलेटेड इश्यूज नहीं है, बट येस डिले होते हुए देखने को मिले थे, कभी-कभी डिले यहाँ पे हो जाते हैं। सो नंबर्स हम लोग को देखने को मिले, ठीक ठाक नंबर्स है यहाँ पे, ठीक है। पहले से ही पता था कि इतना कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं रहेगा, ओके ओके परफॉर्मेंस देखने को यहाँ पे मिलेगा करके, तो वैसा ही कुछ परफॉर्मेंस देखने को यहाँ पे मिला है। सो बालाजी अमाइंस बात करें तो कंपनी तो बिल्कुल भी यहाँ पे खराब यहाँ पे नहीं है, बट येस ओवरऑल इनका सेक्टर की बात करें तो लो परफॉर्मेंस हम लोग को देखने को मिल रहा है। तो सेम इनके जो कॉम्पिटिटर के परफॉर्मेंस आए हैं वैसे ही परफॉर्मेंस इस कंपनी ने भी यहाँ पे दिखाया है। सो अगर आपने इसको खरीदा होगा एंड अगर आप लॉस में होंगे तो ये तो कोई लॉस में बेचने वाली कंपनी नहीं, इतना तो हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं। हाँ, देन अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो ये जो वीडियो मैंने बनाया था अभी, कौन सा वाला कि पॉवेल का, पॉवेल जी का जो स्पीच रहने वाला है जैक्सन होल में, तो ये जैक्सन होल है क्या, बहुत सारे लोग ये पूछ रहे थे। तो दोस्तों आप बेसिकली ऐसा समझो कि दुनिया भर के जो सेंट्रल बैंक रहते हैं ना, वहाँ के जो हेड रहते हैं वो आप लोगों को वहाँ पे देखने को मिल जाएंगे, बड़े बड़े इकोनॉमिस्ट आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे, पूरे दुनिया भर के जितने भी जो मार्केट से रिलेटेड लोग इंटरेस्ट रखते हैं, ठीक है, वो क्या करेंगे, अभी दुनिया भर के सेंट्रल बैंक के हेड वहाँ पे है तो उनकी स्पीच हम लोग को देखने को मिल जाती है। एंड जैसे मैंने आपको बताया कि दुनिया का खास फोकस कहाँ पे रहता है, Dow Jones, मतलब अमेरिका के सेंट्रल बैंक की अगर हम लोग बात करें, फेडरल रिजर्व की बात करें, पॉवेल जी की बात करें, उन्हीं के ऊपर। बाकी स्पीच की अगर हम लोग बात करें तो ठीक है, इतना कुछ नहीं है, तो उनके ऊपर फोकस यहाँ पे रहेगा। तो वो क्या यहाँ पे सोचते हैं, आगे का उनकी क्या रणनीति होगी, उससे रिलेटेड कुछ हिंट मिल जाते हैं। अभी पिछले टाइम जब ये स्पीच यहाँ पे हुई थी तो स्टॉक हम लोग को इनके गिरते हुए देखने को मिले थे, ठीक है। हिस्ट्री उठाकर देख लोगे तो आपको यही चीज़ें यूजुअली होते हुए देखने को मिल जाती है, क्योंकि आप ज़्यादा पॉजिटिव स्टेटमेंट दे नहीं सकते, ठीक है। एंड अगर आपको देखकर टेम्पररी तेज़ी अगर आप ही जाती है मार्केट में एंड बाद में अगर आप पलटी मार लेते हो तो आपको पता है फिर आपको डबल खामियाजा भुगतना पड़ेगा, ठीक है। एंड यूजुअली जो सेंट्रल बैंक के जो हेड होते हैं वो कोई मार्केट को देखकर अपने स्टेटमेंट नहीं देते हैं, उनको अपने इकोनॉमी को संभालने के लिए ही यहाँ पे क्या करना पड़ता है, चीज़ों को देखकर यहाँ पे चलना पड़ता है। सो अभी तक का हिस्ट्री क्या बताता है, जैक्सन होल की बात करें तो पॉवेल जी के स्पीच के बाद यूजुअली अमेरिकन बाजार में जो स्टॉक्स है वो गिरते हुए देखने को मिल जाते हैं। देख लेते हैं अभी क्या होता है करके। फिलहाल तो ट्रेलर तो आप लोगों ने देख लिया, दो सौ ढाई सौ पॉइंट की गिरावट नजर आ रही है। कल के दिन अगर कोई अनएक्सपेक्टेड अगर वो बात पॉजिटिवली बोल देते तो ट्रेडिंग के हिसाब से अच्छी खबर आ जाएगी, तो तेज़ी आ जाएगी। इसी को तो ट्रेडिंग बोलते हैं, इफ़ बट का ही खेल है। लॉन्ग टर्म में तो बाजार तो ऊपर जाना तय है, ये तो पॉइंट पता होना चाहिए। Then IDFC first bank की बात करें, 90 के क्लब में अभी ये स्टॉक आते हुए देखने को मिल रहा है। धीमे धीमे करके 3 डिजिट में भी ये जाते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। कंपनी फंडामेंटली स्ट्रांग यहाँ पे बन चुकी है, ठीक है। अगर बाजार में कभी उतार चढ़ाव अगर हुआ, इसके चलते अगर नॉर्मल गिरावट अगर इसमें हो जाती है तो आप चाहो तो इसको ज़रूर कंसिडर कर सकते हो अपने पोर्टफोलियो में जगह देने के हिसाब से। पाँच साल में डबल के हिसाब से आप पहले इसको प्रेफरेंस दे सकते हो। कंपनी ठीक ठाक परफॉर्मेंस अभी दे रही है, कंपनी के एनपीपी भी अच्छा परफॉर्मेंस दे रहा है। नेट प्रॉफिट प्रोविजंस की बात करें एंड प्रॉफिटेबिलिटी की भी बात करें, एनपीएस की भी बात करें, सब कुछ अच्छा परफॉर्मेंस यहाँ पे देखने को मिल रहा है। Then APL Apollo tubes की बात करें, यस ये भी एक ऐसी स्टॉक है, कंपनी है, लगातार अच्छा परफॉर्मेंस देते रहता है, ठीक है। स्टील मेटल्स की अगर हम लोग बात करें तो इनको थोड़ा सा मैं कम कवर यहाँ पे करता हूँ, बट येस जब भी आप ये कवर करता हूँ तो APL Apollo ट्यूब्स हमारे रडार के ऊपर रहता है। एंड ये भी अगर देखा गया तो बिल्कुल टॉप पे टॉप टॉप पे टॉप बनाते ही जा रहा है, बिल्कुल रुकने का यहाँ पे नाम ही नहीं है। एंड खास करके अगर हम लोग बात करें इनका जो मार्केट शेयर है बिल्डिंग मटेरियल में 55% हम लोग को देखने को मिल जाता है, वहाँ पे मार्केट लीडर है, ठीक है। तो ये एक अच्छा खासा परफॉर्मेंस इसका देखने को मिल जाता है। सिमिलर वे VBL में भी हम लोगों को सेम पैटर्न देखने को मिल जाता है, इसी चीज़ के चलते VBL भी भागते हुए रहते हुए देखने को मिल जाता है। सो याद रखना दोस्तों, तेज़ी सिर्फ इंपॉर्टेंट होती है, तेज़ी टिकना इंपॉर्टेंट होती है। एंड ये तेज़ी इसीलिए टिकी है क्योंकि इन कंपनीज के बिजनेस में दम है, ठीक है। तो ये पॉइंट हम लोग को समझना यहाँ पे होता है। Then Nestle India कैसा है, अच्छी कंपनी, पाँच साल में डबल के हिसाब से अगर आप टारगेट कर रहे हो तो ठीक स्टॉक चुना है आपने, पाँच साल में आप देख सकते हैं नाइन्टी परसेंट के आसपास, तो वैसा रिटर्न आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे। Tanla Platforms कैसी कंपनी है, डेफिनेटली अच्छी है, हाँ टॉप लेवल से अच्छी खासा गिरावट देखने को मिल रही है। देखिए ये स्टॉक वॉलेटाइल रहेंगे, ठीक है, मिड कैप क्वालिटी के स्टॉक है तो ये ज़बरदस्त यहाँ पे वॉलेटाइल रहते हैं। अगर आप वॉलेटिलिटी को झेल नहीं सकते तो फिर ऐसे कंपनी से आप लोगों ने दूरी बना के रखनी चाहिए। बाकी फंडामेंटल्स की बात करें तो कंपनी बुरी कंपनी नहीं है।
सो ठीक है दोस्तों, जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे सारे यहाँ पे मैंने कवर कर लिए। वीडियो अच्छा लगे तो चाहो तो यहाँ पे लाइक एंड शेयर कर सकते हो। एंड डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में 25 वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी, जिसके चलते आप शेयर बाजार को आसान भाषा से फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पे सीख सकते हो। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया, प्रॉपरली कमेंट्स में मेंशन कर देना, तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स मेरे साइड से फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे, ताकि आप शेयर बाजार को आसान भाषा से सीख सको। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।